आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं Mx Takatak application और आप इस पर अपनी कोई गैलरी की वीडियो अपलोड करना चाहते हैं, यानी कि जो आपने अपने फ़ोन के कैमरे से वीडियो बनाई है वो वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो सबसे पहले अपने फ़ोन में Mx Takatak app को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर ओपन करने के बाद आप नीचे एक ऑप्शन देख सकते हैं प्लस का आइकन, तो आपको इस प्लस के आइकन पर एक बार टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पर परमिशंस अलाउ कर दीजिए, अलाउ पर टच कर दीजिए इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर आपके फ़ोन का कैमरा ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपनी गैलरी की वीडियो अपलोड करने के लिए राइट साइड में एक ऑप्शन देख सकते हैं जिस पर एल्बम लिखा हुआ है, आपको एल्बम वाले ऑप्शन पर टच कर देना है। तो यहाँ पर हम टच कर देते हैं। टच करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके फ़ोन की सारी वीडियोस आ जाएंगी। तो अगर आप फ़ोटोज़ लेना चाहते हैं तो यहाँ पर ऊपर एक इमेजेस का ऑप्शन है, तो यहाँ पर हम कोई वीडियो सेलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि हम ये वाली वीडियो अपलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो पर टच कर दीजिए जो भी आप वीडियो अपलोड करना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप और भी वीडियोस ले सकते हैं, एक से ज़्यादा वीडियोस अगर आप जोड़कर अपलोड करना चाहते हैं तो नीचे आप एक ऑप्शन देख सकते हैं नेक्स्ट का, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप टच कर दीजिए। अब यहाँ पर आप अपनी वीडियो में कोई पार्ट कट करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। ऊपर एक ऑप्शन है नेक्स्ट का, आप देख सकते हैं, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर आपकी वीडियो प्रोसेसिंग होगी, कुछ सेकंड्स का वेट कर लीजिए। अब उसके बाद यहाँ पर आप वीडियो में फ़िल्टर्स लगाना चाहते हैं तो फ़िल्टर्स यूज़ कर लीजिए। स्पीड का एक ऑप्शन है, स्पीड कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अगर आप कोई म्यूज़िक लगाना चाहते हैं तो नीचे एक म्यूज़िक का ऑप्शन है लेफ़्ट साइड में, इस पर आप टच कर दीजिए। टच करने के बाद यहाँ पर म्यूज़िक आ जाएंगे आपके सामने, ऊपर सर्च कर सकते हैं आप। तो म्यूज़िक सेलेक्ट करने के लिए म्यूज़िक पर आपको टच कर देना है इस तरह से। एक यूज़ का ऑप्शन आ जाएगा साइड में, यूज़ पर टच कर दीजिए। यहाँ पर आपका ये म्यूज़िक यूज़ हो चुका है। अब यहाँ पर आप जो भी सॉन्ग का पार्ट लगाना चाहते हैं, फिर जो भी लिरिक्स यूज़ करना चाहते हैं अपनी वीडियोज़ में, इस तरह से कर लीजिए। ऊपर एक डन का ऑप्शन आएगा, डन पर टच कर दीजिए। एक स्टिकर्स का ऑप्शन है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अपनी वीडियो में कुछ लिखना चाहते हैं तो टेक्स्ट पर टच करके यहाँ पर आप लिख सकते हैं।
ऊपर आप एक ऑप्शन देख सकते हैं, डन का ऑप्शन है, डन पर आप टच कर सकते हैं। नीचे इफ़ेक्ट्स का ऑप्शन है, यहाँ पर आप इफ़ेक्ट सेलेक्ट कर लीजिए जो भी आप वीडियो में यूज़ करना चाहते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं आपको शो करा देगा जो भी आप इफ़ेक्ट यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं, ऊपर एक डन का ऑप्शन है, डन पर टच कर दीजिए। नीचे एक नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा, नेक्स्ट पर आपको टच करना है अपलोड करने के लिए। और यहाँ पर आपकी वीडियो प्रोसेसिंग होगी, कुछ सेकंड्स का वेट कर लीजिए फिर से। अब यहाँ पर आप अपनी वीडियो का डिस्क्रिप्शन या फिर टाइटल डाल सकते हैं। उससे पहले यहाँ पर परमिशंस को अलाउ कर दीजिए, अलाउ पर टच कर दीजिए इस तरह से। अब यहाँ पर आप वीडियो के बारे में कुछ लिख सकते हैं। तो यहाँ पर वीडियो लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए, जैसे कि हम हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है allow others to do it with my video. अगर आप चाहते हैं आपकी वीडियो के साथ कोई do it ना बना पाए तो इसे बंद कर दीजिए। यहाँ पर प्राइवेट पब्लिक का ऑप्शन है और पोस्ट करने के लिए नीचे आप देख सकते हैं राइट साइड में पोस्ट का ऑप्शन दे रखा है, इस पर आप टच कर दीजिए, आपकी वीडियो यहाँ पर पोस्ट होना शुरू हो जाएगी। इस तरह से आप देख सकते हैं। अब आपको प्रोफाइल वाले आइकन पर टच करना है, यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, ओके कर दीजिए। तो इस तरह से आप गैलरी की वीडियो को अपलोड कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।